नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विक्रम और फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel learn technical में। आज के दिन की दोस्तों ये दूसरी वीडियो है। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों दी Nainital bank लिमिटेड की तरफ से। अक्रॉस इंडिया कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। अक्रॉस इंडिया ही आपकी जॉब लोकेशन जो है वो रहेगी। रिक्रूटमेंट दोस्तों Nainital bank में है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ जो है वो नैनीताल में ये रिक्रूटमेंट है। अक्रॉस इंडिया कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। 145 ब्रांचेज है इस बैंक की पूरे नॉर्थ इंडिया में, जिसमें उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, दिल्ली है, हरियाणा है और राजस्थान है। और आप कहीं से भी आते हैं तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें कि 75 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। Clerk के लिए भी आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें 80 जो है वो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। अच्छी बात यह है कि फ्रेशर्स, एक्सपीरियंस सभी लोग इसके लिए आवेदन जो है वो कर सकते हैं। तो डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, कौन कौन एलिजिबल है, कैसे अप्लाई करना है, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों जो है एक और इन्फॉर्मेशन दे देता हूं आपको कि जितने भी नोटिफिकेशन आपके लिंक्स होते हैं वो मैं सारे आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देता हूं। तो अगर आपको किसी भी टाइम पे लगे, खासकर इस जो जॉब के लिए, तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस ज़्यादा है, तो इसलिए आप नोटिफिकेशन को रीड करें। जब आपको तसल्ली हो जाए कि ये नोटिफिकेशन ठीक है, आपको समझ आ गया, आपको इसके लिए आवेदन करना चाहिए, तो ही अप्लाई करिएगा, मत वरना मत करिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों जो है अब बात कर लेते हैं डिटेल में। प्रोबेशनरी ऑफिसर की ये रिक्रूटमेंट है, ऑफिसर ग्रेड की ये रिक्रूटमेंट है। 75 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। 21 से लेकर 30 साल के बीच में अगर आपकी एज है आप अप्लाई कर सकते हैं। Clerk के लिए दोस्तों जो है वो 80 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है। 28 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। बाकी ये जो वैकेंसीज हैं इसको बढ़ाया भी जा सकता है, कम भी करा जा सकता है, ये उनके अपने हाथ में होता है। और आपकी जो लोकेशन है जॉब की वो कहीं भी हो सकती है, जहाँ जहाँ इनकी ब्रांचेज है, 145 ब्रांचेज में से कहीं भी आपकी लोकेशन हो सकती है। प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए दोस्तों यहाँ पे अगर आपने जो है वो ग्रेजुएशन की हुई है या पोस्ट ग्रेजुएशन करी हुई है किसी भी स्ट्रीम में 50% मार्क्स के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपको कंप्यूटर ऑपरेशंस की नॉलेज होनी चाहिए। बाकी प्रेफरेबल जो है वो एक्सपीरियंस है 1 से 2 साल तक का। अगर आपको बैंकिंग, फाइनेंशियल सर्विसेज या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट में आपको एक्सपीरियंस है 1 से 2 साल तक का, तो आपको ज़्यादा प्रेफर जो है वो करा जाएगा। बाकी अगर आप फ्रेशर हैं तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों Clerk के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सेम क्वालिफिकेशन मांगी गई है, लेकिन यहाँ पे परसेंटेज मार्क्स जो है वो 45% है, तो वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी सेम एक्सपीरियंस है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको ज़्यादा प्रेफर करा जाएगा, लेकिन आप जो है फ्रेशर हैं और आपको लगता है कि आप एग्जाम क्लियर कर सकते हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए यहाँ पे दोस्तों बात करें सैलरी की तो 7 लाख पर एनम जो है आपको सीटीसी मिल जाएगा। अगर बात करें Clerk के लिए 3.5 लाख के आसपास आपको सीटीसी जो है वो मिल जाएगा, जो कि अलाउंस वगैरह अलग से जो है वो कई बार डाले जाते हैं। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताया गया, लेकिन अलग से डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जहाँ पे जाके आप सीधा इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। एप्लीकेशन फीस जिसकी शुरुआत में मैं बात कर रहा था, एप्लीकेशन फीस ज़्यादा है। प्रोबेशनरी ऑफिसर ग्रेड ए स्केल वन के लिए टू थाउजेंड रुपीज़ फ़ीस रखी गई है, क्लर्क के लिए पंद्रह सौ रुपये फ़ीस रखी गई है और किसी भी तरह की जो है रिलैक्सेशन जो है वो किसी भी कैटेगरी को नहीं दी गई है। उसके अलावा ज़्यादा जानकारी के लिए आप नोटिफिकेशन रीड करिएगा, ऑनलाइन मोड से आपको फ़ीस पे करनी पड़ेगी। बात करें एग्जामिनेशन सेंटर्स की तो यहाँ पे जो है हल्द्वानी है, उत्तराखंड में होंगे और वही जो स्टेट में आपकी लोकेशन रहेगी उसी स्टेट में आपके एग्ज़ाम भी होने वाले हैं, उसकी जानकारी यहाँ पे दी गई है। आप लिंक चेक करिएगा, वहाँ पे सारी जानकारी दी गई है। यहाँ पे दोस्तों आपका एक रिटन टेस्ट जो कि यहाँ पे आप डिटेल देख सकते हैं। उसके अलावा जो है वो इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगी और नेगेटिव मार्किंग ज़रूर होने वाली है। Reasoning, English language, quantitative aptitude और जनरल अवेयरनेस वगैरह आएंगे, जिसमें 200 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे और जो है वो 200 ही मार्क्स होंगे। 145 मिनट का टाइम मिलेगा अगर आप प्रोबेशनरी ऑफिसर की पोस्ट के लिए एग्ज़ाम देने जाते हैं। बाकी क्लर्क के लिए भी लगभग सेम ही सब्जेक्ट हैं जो कि इंग्लिश लैंग्वेज में होने वाले हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स में उन्होंने बताया उनतीस आठ से आवेदन शुरू हो चुके हैं, पंद्रह नौ दो हज़ार बीस तक चलेंगे। इसी के बीच में दोस्तों आपको आवेदन करना है। अब दोस्तों ये सारी चीज़ें यहाँ नोटिफिकेशन में लिखी गई हैं। बाकी अगर आपको लगता है कि आपको नोटिफिकेशन दोबारा रीड करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, Apply Online का भी लिंक दे दूंगा, हम अपनी वेबसाइट का लिंक भी आपको दे देंगे। आपको अगर डिटेल जो है वो इंग्लिश में रीड करनी है तो वेबसाइट पर जाकर आप कर सकते हैं। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप नोटिफिकेशन रीड करिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन को रीड करे बगैर अप्लाई करना मुझे नहीं लगता कि आपका जो है वो सही स्टेप रहेगा। तो ज़रूर जो है वो नोटिफिकेशन रीड करिए और उसके बाद ऑनलाइन मोड से आवेदन कीजिएगा। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। ऐसी ही वीडियोस को अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली Job Update आपसे जो है वो मिस ना हो जाए। मिलते हैं ऐसी किसी नई Job Update के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।